आज की यह वीडियो हिंदी गद्य की महासंग्राम होने वाली है, जो भी हमारे बीए थर्ड सेमेस्टर के छात्र जिनको कल परसों या फिर आने वाले दिनों में परीक्षा देनी है हिंदी गद्य की, उनके लिए वीडियो ये रामबाण की तरह उपयोगी है, क्योंकि इस वीडियो में लगभग लगभग मेरे द्वारा ही बताए गए प्रश्न लगातार परीक्षा में आ रहे हैं और इस वीडियो से ही मेरे द्वारा बताए गए प्रश्न लगभग लगभग आएंगे, इस बात की हंड्रेड परसेंट गारंटी है। यदि आप परीक्षा में पास होना चाह रहे हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहिएगा, क्योंकि इस वीडियो में क्वेश्चन एंड आंसर दोनों इंक्लूडेड है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देख लीजिए, बीए द्वितीय वर्ष सेमेस्टर आपका थर्ड यानी कि तृतीय सेमेस्टर है और सब्जेक्ट का नाम है, ठीक है, हिंदी गद्य, यानी कि सब्जेक्ट हिंदी, हिंदी है और जो आपका क्वेश्चन पेपर प्रश्न पत्र का नाम वो हिंदी गद्य है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चलिए आते हैं मेन क्वेश्चन एंड आंसर पे। और इस वीडियो में दिए गए सारे क्वेश्चन और आंसर ये सभी पिछले साल कई बार परीक्षा में रिपीटेड हैं और इस बार आने की संभावना है। कुल मिला के छांट छांट के क्वेश्चन आप सभी के लिए तैयार किए गए हैं। तो पहला क्वेश्चन उपन्यास और कहानी में अंतर बताइए। बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन आपको परीक्षा में देखने को मिलेगा। या फिर क्वेश्चन ऐसा हो सकता है कि उपन्यास किसे कहते हैं, या फिर हो सकता है क्वेश्चन कहानी किसे कहते हैं, या फिर ऐसा हो सकता है कि उपन्यास और कहानी में अंतर बताइए, फिर संबंध बताइए, ठीक है। तो चलिए उत्तर पर आते हैं। आपको उत्तर लिखना है कि महाभास्कर के अनुसार, जो कि प्रमुख हिंदी के, ठीक है, लेखक हैं, इन्होंने कहा है कि उपन्यास का जो अर्थ है मतलब है वचन को उपस्थित करना, मतलब कि कोई वचन है उसको प्रस्तुत करना, उपस्थित करना, ठीक है। उपन्यास और कहानी दोनों की जड़ एक है, ध्यान से सुनेंगे। उपन्यास जो है और जो आपका कहानी है, जड़ दोनों एक ही है, ठीक है, ओके। उपन्यासकार कहानी भी लिखते हैं और कहानीकार उपन्यास भी लिखते हैं, ठीक है, यानी कि जो कहानी के लेखक है उपन्यास भी लिख देते हैं, जो उपन्यास वाले कहानी भी लिख देते हैं, ठीक है। उपन्यास का आकार विस्तृत होता है, यानी कि उपन्यास बहुत लंबा होता है, ठीक है, जबकि कहानी का जो आकार वो सीमित रहता है, लिमिटेड रहता कि हाँ भैया किसी का, जैसे कि कहानी स्टोरी कोई होती है, जैसे मूवी होती है, ठीक, मूवी में क्या होता है कि शुरुआत होती है, उसके बाद उसका एंड भी हो जाता है, ठीक है, दो ही तीन घंटे में। और लेकिन जो उपन्यास होता है ये, इसका जो आकार है जो ये लिखा जाता है वो लॉन्ग होता है, ठीक है, ज़्यादा समय के लिए होता है, इसलिए यहाँ पर बताया गया है कि ये सीमित होता और ये विस्तृत होता है। उपन्यास में कई पात्रों कई घटनाओं को समाहित किया जाता है, यानी कि बहुत सारे लोग पात्र रहते हैं, कोई राजा, कोई रंक, कोई हीरो, कोई एक्टर, कोई विलन, इसी तरह के बहुत सारे पात्र अलग अलग रहते हैं, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। और कई सारी घटनाओं का उसमें समाहित किया जाता है कि ये घटना हुई, ये घट, जैसे कि मान लीजिए महाभारत है, ठीक है, रामायण है, इसमें बहुत सारी घटनाएँ हुई, उसमें बहुत सारे लोग हैं, वो अलग अलग पात्र हैं, कोई भीष्म पितामह है तो कोई अर्जुन है तो कोई भीम है, कोई नकुल है, ठीक है, इसी तरह युधिष्ठिर, बहुत सारे अलग अलग जो हमारे ये सब पात्र हैं, ठीक है, और उसमें अलग अलग घटनाएं भी दर्शाई जाती हैं, ठीक है, कभी द्रौपदी चीर, कभी ठीक है, पांडव और कौरवों की लड़ाई, इसी तरह बहुत सारी जो घटनाएं वो दिखाई जाती हैं, ठीक, वही बताया जा रहा है कि इसमें जो उपन्यास में बहुत सारी घटनाएं समाहित होती हैं। मैंने महाभारत का एग्जाम्पल दिया है बस, ठीक है। और किंतु कहानी का जो वर्ण्य है, विषय है, ठीक है, वर्ण्य विषय एवं पात्र सीमित होते हैं, ठीक है। शिल्प संबंधी भिन्नताएं भी उपन्यास और कहानी का अंतर स्पष्ट कराती हैं या फिर स्पष्ट कर पाती हैं। उपन्यास में एक व्यक्ति के समग्र जीवन का चित्रण होता है, जबकि कहानी में किसी घटना का वर्णन किया जाता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। जो उपन्यास होता है उसमें एक व्यक्ति के समग्र यानी कि पूरे जीवन का चित्रण, मतलब कि ठीक है, एक तरीके से फोटो रूप में भी उसको और ठीक है, और राइट रिटर्न बेस पे भी होता है, ठीक है, उपन्यास। और जबकि कहानी जो होती है वो कोई घटना होती है उसी पर होती है। जैसे कि मान लीजिए कि एक घटना, मान कोई एग्जांपल ले लीजिए कि मान लीजिए कि एक एक गांव में मान लीजिए कि एक गरीब इंसान था और गरीब पर बहुत सारा दुराचार हो रहा था, दुराचार हो रहा था, उसका जो दुराचार हो रहा था तो जो दुराचार कर रहे थे मतलब कि जो उस पर अपना हक जमा रहे थे या उसको परेशान कर रहे थे, उसके लिए एक हीरो आया, एक एक्टर आया या फिर कोई इंसान आया और उसने उसको आज़ादी दिला दी। उसके पास उसके ऊपर जो अत्याचार हो रहे थे उसको उसने लोगों को हटा दिया जो अत्याचार कर रहे थे, बस काम ख़त्म। ऐसे ही होता है कहानी, ठीक है। चलिए इस प्रकार लिखेंगे, इसका उत्तर महत्वपूर्ण है, कई बार परीक्षा में रिपीटेड है तो ध्यान रखेंगे। और ये जो प्रश्न आपको दिख रहा है समांतर कहानी की विशेषताएं, इसको ना मैंने मैंने सोचा नहीं था कि ये प्रश्न आएगा भी, लेकिन इसी बार कुछ यूनिवर्सिटियों में परीक्षाएं हो चुकी हैं ना हिंदी की, तो 2023 और 24 के सेशन में परीक्षा में आया, ठीक है। तो मैंने सोचा इस क्वेश्चन को आप सभी के समस्त प्रस्तुत करना चाहिए, क्योंकि ये इसी बार आया तो हो सकता है आपकी भी परीक्षा में आ जाए। तो ध्यान रखेंगे समांतर कहानी की जो विशेषता है उन्नीस सौ इकहत्तर के आसपास की बात है। कमलेश्वर जो कि प्रमुख विद्वान प्रमुख विद्वान भी हैं, प्रमुख लेखक भी हैं, इनके द्वारा लिखित कहानियों से समांतर कहानी आंदोलन का प्रवर्तन माना जा सकता है। समांतर से उनका तात्पर्य कहानी को आम आदमी के जीवन में उपस्थितियों में समान समस्याओं को समांतर ठीक है प्रतिष्ठित करने का है। इसलिए इन्होंने कहानी के क्षेत्र में समाज और जीवन को व्यापक रूप में ग्रहण करते हुए उसकी विभिन्न स्थितियां, विषमताएं एवं विद्रूपताओं को अंकित करने का लक्ष्य घोषित किया है। इस तरह इस आंदोलन की कहानियों में निम्न वर्गीय समाज की विभिन्न स्थितियों, ठीक है, विषमताओं को प्रस्तुत किया गया है, ठीक है। तो कुल मिला के इसमें जो मेन आपको लिखना है वो यही लिख देना है कि इसका जो विशेषताएं वो, ठीक है, ये मतलब कि जो समांतर कहानियाँ हैं, समांतर कहानियाँ वो कहानियाँ हैं जो आम आदमी के जीवन की जो समस्याएं होती हैं, उनकी कंडीशन होती है, जो परिस्थितियाँ होती हैं, ठीक है, उनको समांतर प्रतिष्ठित करने का है, ठीक है, ये मुख्य उद्देश्य है, ये मन विशेषता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। जरूरी नहीं कि आज आपकी परीक्षा में, लेकिन ये 2023-24 के सेशन में आया था, मैंने सोचा आपको बता दी। ये गारंटी वाला क्वेश्चन ही हमेशा आएगा आपकी। ये ध्रुव स्वामिनी जो कि प्रमुख जो ये नाटक है वो जयशंकर प्रसाद जी का है, तो ध्रुव स्वामिनी और जयशंकर प्रसाद जी से जुड़े करीब करीब आपकी परीक्षा में मैं आपको हर वीडियो में बता देता हूँ, पंद्रह करीब करीब बारह से पंद्रह नंबर के प्रश्न आएंगे सिर्फ जयशंकर प्रसाद और उनकी रचना ध्रुव स्वामिनी से जुड़े क्वेश्चन। तो ये क्वेश्चन कह रहा है ध्रुव स्वामिनी जो नाटक लिखा गया है जयशंकर प्रसाद जी के द्वारा, इसका मुख्य उद्देश्य क्या है, भैया क्यों लिखा गया है, तो चलिए जानते हैं। मेरी इच्छा भारतीय इतिहास के अप्रकाशित अंश में से इन प्रकांड घटनाओं के, ठीक है, दिग्दर्शन की है जिन्होंने हमारी वर्तमान स्थिति को बनाने का बहुत प्रयत्न किया। ध्रुव स्वामिनी नाटक का, ठीक है, ध्रुव स्वामिनी नाटक एक ऐतिहासिक नाटक होते हुए भी समस्या प्रधान नाटक, मतलब कि ध्रुव स्वामिनी एक ऐतिहासिक नाटक है और साथ साथ में वो समस्याओं का प्रधान नाटक भी है, ठीक है। इसमें प्रधान रूप में गुप्तकालीन भारतीय नारी की समस्याओं का अंकन किया गया है। जो भाई गुप्त काल के जो नारियां थी उनकी बहुत सारी समस्याएं थी, तो उसके बारे में यहाँ पर पॉइंट वाइज पॉइंट अंकन किया गया है, एक्सप्लेनेशन किया गया है। इसके अतिरिक्त राज्याधिकार और विदेशी आक्रमण की समस्या का चित्रण भी किया गया है, ठीक है। यानी कि जो लोग विदेश से विदेशी लोग थे वो आक्रमण कर देते थे, ठीक है, और ठीक है, आक्रमण की समस्या व चित्रण भी प्रसाद जी ने इस नाटक में किया है। तो कहने का मतलब ये है, ये बहुत सारी विदेशी आक्रमणों की बहुत सारी प्रॉब्लम समस्याएँ बनी थी, उसके लिए प्रसाद जी ने बहुत ही मार्मिक ढंग से, बहुत ही चित्रण सहित इसका मार्मिक ढंग से इस नाटक में वर्णन किया है, ठीक है। विवाह, मोक्ष अथवा तलाक की समस्याएँ जिनसे घिरकर नारी मारी मारी फिरती है, ठीक है, को प्रसाद जी ने उठाकर नारियों को पुरुष के अत्याचारपूर्ण चुंगल से मुक्त करने का सशक्त प्रयास किया है। ध्यान रखेंगे, आप सभी को मालूम है कि नारियों के बहुत इन लो नारियों के साथ बहुत दुराचार और अत्याचार होता है आने आने वाले दिनों में, और और होता भी इस करंट समय में भी देखते बहुत सारे पति ऐसे होते हैं जो कि ड्रिंक करके आते हैं या फिर उनका उनको मेंटली ठीक है, लड़की पक्ष वालों को परेशान करते हैं, बहुत सारी समस्याएँ देते हैं। तो वहीं पर प्रसाद जी ने उनके अत्याचार और चुंगल जो हो रहे हैं उनको मुक्त करने का सशक्त प्रयास किया है, ठीक है। प्रसाद जी की सबसे बड़ी विशेषता और सफलता यह रही है कि वे जिन जिन समस्याओं को प्रस्तुत नाटक में उठाते हैं उसका ठोस एवं संतोषजनक हल भी प्रस्तुत करते हैं, ठीक है। प्रसाद जी ने ध्रुव स्वामिनी नाटक में जिन नारी समस्याओं को उद्देश्य बनाकर चित्रित किया है उसमें वो पूर्णतः सफल भी है, ठीक है, ये नहीं कि असफल है। तो इस प्रकार आप ध्रुव स्वामिनी के बारे में लिखेंगे, गारंटी वाला क्वेश्चन आएगा ही आएगा, आप तैयार कर लीजिएगा, आप बाद में मत बोलिएगा कि बताया नहीं, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, ये क्वेश्चन हमेशा लगातार मैं देख रहा हूँ कि हमेशा आता ही आता है। मुंशी प्रेमचंद जो कि हिंदी के बहुत ही प्रमुख कवि हैं, ठीक है, और मुंशी प्रेमचंद को हिंदी का कथा सम्राट क्यों कहा जाता है, इसके बारे में आपको जानना बहुत जरूरी क्योंकि कई बार आ चुका है, ठीक है। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि मुंशी प्रेमचंद से पूर्व की कहानियाँ अनगढ़ संस्कृत के कथा और पुराण से अनुप्राणित थी, ठीक है, उनमें आकस्मिकता और संयोग तत्व की प्रधानता नहीं थी, ठीक है, प्रधानता सॉरी सॉरी संयोग तत्व की प्रधानता थी, इस बात को ध्यान रखेंगे, संयोग तत्व की प्रधानता थी मतलब कि मतलब कि जो आ, पहले की जो, ठीक है, आ, ये थी मतलब कि आपकी जो कहानियाँ थी, ठीक है, तो इसमें क्या था, ये संस्कृत से ले ली जाती थी, पुराणों से ले ली जाती थी, ठीक है, संस्कृत की जो कथाएँ हैं उनसे ले ली जाती थी, ठीक है, और इसमें आकस्मिकता मतलब कि अचानक से, ठीक है, संयोग तत्व का प्रधानता दे दी थी, प्रधानता यानी कि मुख्यता दे दी जाती थी, ठीक है, अचानक से, ठीक है, किसी भी संयोग का, ठीक है, उसी हिसाब से वे रचनाएँ मतलब कि वे रचनाएँ का मतलब कि वे कहानियाँ होती थी मुंशी प्रेमचंद्र जी से पहले की, ठीक है। तो मुंशी प्रेमचंद्र के आगमन में हिंदी कहानी की एक नई दिशा मिली। जब भैया मुंशी प्रेमचंद्र जी ने हिंदी कहानी के क्षेत्र में अपनी कदम बढ़ाया तो उनको मतलब कि बहुत बड़ी इनको सफलता भी मिली और एक कहानी को भी बहुत एक नई दिशा मिली, ठीक है। 1916 में ध्यान रखेंगे, कब? 1916 में पंच परमेश्वर कहानी सरस्वती में प्रकाशित हुई। किसकी? जयशंकर, ओ मुंशी प्रेमचंद्र जी की जो कहानी है 1916 में, जिसका नाम पंच परमेश्वर कहानी था, जो कि सरस्वती ठीक है, पत्रिका में प्रकाशित हुई। तभी ये कहानी को एक नई दिशा मिली। इनकी कहानियों में यथार्थ चित्रण किया गया। प्रेमचंद्र ने पहली बार कहानी और मनोवैज्ञानिक विश्लेषण, जीवन के यथार्थ चित्रण और स्वाभाविक वर्णन से जोड़ने और कल्पना की मात्रा कम करने का आग्रह आग्रह किया है। उन्होंने सामाजिक, राजनीतिक एवं आर्थिक यथार्थ को केंद्र में रखकर मानवीय संवेदना और हिंदी कथा संसार से देवता, राजा और ईश्वर को, ठीक है, अपदस्थ करके दीन दलित शोषित पदार्थ, ठीक है, प्रताड़ित मनुष्य को नायक के पद पर प्रतिष्ठित किया है। या उनका, ठीक है, युंग युगांतरकारी कार्य था, इसलिए उनके समय को हिंदी कथा साहित्य में प्रेमचंद युग के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो इस प्रकार लिखेंगे मुंशी प्रेमचंद जी के जो कथा सम्राट कहा जाता है उसका मुख्य रीजन यही है। और बाकी और भी जानकारी दी गई है उसके बारे में आप पढ़ लीजिएगा। और इनके द्वारा कुछ जो रचनाएँ कहानियाँ लिखी गई हैं आप लोगों के समस्त प्रस्तुत, बहुत सारी इन्होंने कहानियाँ लिखी हैं। परपंच परमेश्वर की कथा इनकी पहली जो कि बहुत पॉपुलर हुई, ठीक है। और विचित्र होली है, जुलूस है, सत्याग्रह है, शतरंज के खिलाड़ी हैं, नमक का दरोगा है। ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि मुंशी प्रेमचंद की ये चार या फिर पाँच कहानियों के नाम लिखिए, रचनाओं के नाम लिखिए, तो आप लिख देंगे, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे भैया। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कहानी को प्रभावित करते हुए उसके उद्भव और विकास पर संक्षिप्त प्रकाश डालिए, मतलब कहानी की परिभाषा दीजिए और फिर उसके बाद इसकी शुरुआत कैसे हुई और दिन प्रतिदिन इसका विकास कैसे हुआ उसके बारे में बताइए, ठीक है। तो ध्यान से सुनेंगे, कहानी का शाब्दिक अर्थ है कहना, किससे। कहानियाँ ग्रामीण जीवन के लिए मनोरंजन के साधन और समय काटने के माध्यम होते थे। इस प्रकार किसी विशेष घटना को अत्यंत रोचक एवं कौतूहलपूर्ण ढंग से प्रस्तुत करने की कला को कहानी कहते हैं, ठीक है। अत्यंत रोचक एवं कौतूहलपूर्ण से, मतलब कि कुछ अच्छे ढंग से जिसमें हँसी मजाक भी हो और कुछ आश्चर्य आश्चर्य वाली बातें हों, ठीक है, जिसको आप लोग बोलते हैं फैक्ट वाली, ठीक है। तो इसी प्रकार आप इसका उत्तर तैयार कर लेंगे। काफ़ी हेल्पफुल और महत्वपूर्ण प्रश्न कई बार आ चुका है। अगला क्वेश्चन है कि भैया प्रेमचंद्र की कहानियों की मुख्य विशेषताएं, यानी प्रेमचंद्र जी ने जो कहानियाँ लिखी उसमें क्या क्वालिटियाँ, क्या क्या विशेषताएं वो आपको लिखना है। तो विशेषताएं यहाँ पर प्रस्तुत है जो कि आपको पढ़ लेना है। अब दोस्तों मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिलेक्ट कराने जा रहा हूँ और उसके आंसर, तो ध्यान से उसको सिलेक्ट करके आप लोग नोट कर लेंगे और वो पीडीएफ से आप हमारे पढ़ लेंगे, क्योंकि अब हमारे पास समय है नहीं, अब हम वीडियो को थोड़ा फास्ट करेंगे, ठीक है। तो अगला प्रश्न है संस्मरण और रेखा चित्र। ये अभी अभी जो पेपर हुआ ना, इसमें 2023 और 24 सेशन में क्वेश्चन पूछा ही पूछा गया था। देखिए मैंने पेपर उठा के देखा, उसमें आया हुआ था, ठीक है। तो इस बार भी आपकी, मतलब कि इसी बार हुआ है तो इसी बार भी आपकी परीक्षा में आ सकता है, ठीक है। आत्मकथा पे जुड़ा क्वेश्चन आया था, ये भी क्वेश्चन इसी बार आया था, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन परीक्षा के लिए, इसको भी तैयार कर लीजिएगा, हाई लेवल का टॉप लेवल क्वेश्चन है। झांसी की रानी उपन्यास, ये भी लगातार पूछा जा रहा है क्वेश्चन उपन्यास पे, यानी कि झांसी की रानी जो उपन्यास है जिसके रचनाकार वृंदावन वर्मा जी हैं, वृंदावन लाल वर्मा जी हैं, और इन पे जुड़ा क्वेश्चन हमेशा आता ही आता है झांसी की रानी उपन्यास पे। तो यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई है कि भैया झांसी की रानी के लेखक कौन है, देश कौन सा, भाषा कौन सी, विषय कौन सा, प्रकार कौन सा है, कब प्रकाशन हुआ है ये उपन्यास झांसी की रानी, पूरी जानकारी आपको प्रस्तुत है, पढ़ लीजिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। हिंदी में निबंध की रचना का प्रारंभ किस युग से माना जाता है? तो भारतेंदु युग से माना जाता है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो आप लोग देख लीजिएगा, अट्ठारह सौ चौरासी में हुआ था। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के निबंध संग्रह का नाम बताइए, तो इनके संग्रह का नाम है चिंतामणि की, चिंतामणि है जो चार भाग में डिवाइडेड है, ठीक है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी किससे गद्य की कसौटी मानते हैं? निबंध को मानते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने निबंध लेखन की शुरुआत कब की? 1904 में की थी। ओके, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो 9 अगस्त 1907 को बलिया में हुआ था। पूरी जानकारी प्रस्तुत है, पढ़ लीजिएगा। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी फिर पूरा का पूरा जीवन के परिचय तैयार कर लेंगे, काफ़ी आपको हेल्प करेगा। कुबेर नाथ राय जी फिर जुड़ा क्वेश्चन कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, लेकिन कुछ अगर ध्यान दे लेंगे तो बेटर ही होगा, ठीक है। सारे क्वेश्चन यहाँ पर जो जो परीक्षा में लगातार पूछे जा चुके हैं कुबेर नाथ राय जी से जुड़े क्वेश्चन, जैसे कि इनका जन्म कब हुआ, मृत्यु कब हुई, शिक्षा दीक्षा, रचनाएँ, किस प्रकार के निबंधकार हैं, ठीक है, और इनका प्रथम निबंध संग्रह कौन सा है, ठीक है, प्रिया नीलकंठी। तो इस प्रकार के क्वेश्चन ये पूछे जा चुके हैं पिछले सालों में। ओके, एकांकी कला के तत्वों पर प्रकाश डालिए। एकांकी जो होती है एक अंक वाली, उसके कुछ तत्व हैं जो कि आप लोगों के समस्त प्रस्तुत हैं, ठीक है, ध्यान से तैयार कर लीजिएगा। साथ हैं डॉक्टर राम कुमार वर्मा का जन्म कब और कहाँ हुआ था, तो ध्यान से सुन लीजिए, ठीक है, पंद्रह सितंबर 1905 को इनका जन्म मध्य प्रदेश में हुआ था। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। राम कुमार वर्मा जी फिर जुड़ा क्वेश्चन आएगा ही आएगा। इनकी प्रमुख एकांकी है जिसका नाम है दीपदान, इससे जुड़ा क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट हमेशा आता है, इस बार भी आएगा, तैयार कर लीजिएगा, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। लक्ष्मी का स्वागत कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी महत्वपूर्ण है कि भैया हिंदी के प्रमुख ललित निबंधकारों के नाम लिखिए, तो ललित निबंधकार आचार्य प्रसाद द्विवेदी जी हैं, हजारी हजार, ठीक है, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं, राम कुमार दिनकर जी हैं, कुबेर नाथ राय जी हैं, और भी बहुत सारे कवि जो कि प्रस्तुत हैं, ठीक है। फणीश्वर नाथ रेणु, ये लगातार क्वेश्चन पूछा जा रहा है पिछले दो सालों से लगातार, और इस बार भी आएगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है, तो तैयार कर लीजिएगा। इनसे जुड़े कई सारे क्वेश्चन प्रस्तुत हैं, ओके, ध्यान से सुन लीजिएगा। अब आपको नेक्स्ट क्वेश्चन दिखेंगे जयशंकर प्रसाद जी से जुड़े, तो जयशंकर प्रसाद जी का जन्म अट्ठारह सौ कहाँ पर हुआ? अठारह सौ नवासी में काशी में हुआ था। बहुत ही महत्वपूर्ण, इनका देहावसान 15 नवंबर 1936 को हुआ था, ठीक है। और बीए का जो थर्ड सेमेस्टर है उसमें जो जयशंकर प्रसाद जी का लेसन है उसका नाम है ध्रुव स्वामिनी, जो कि बहुत ही प्रसिद्ध नाटक है। और ध्रुव स्वामिनी नाटक में कितने अंक है, तो इस बात को ध्यान रखेंगे, तीन अंक है, ठीक है। ध्रुव स्वामिनी नाटक की मुख्य नारी पात्र, नारी कौन सी, तो वो ध्रुव स्वामिनी खुद है, ठीक है। ध्रुव स्वामिनी नाटक की प्रमुख स्त्री पात्र कौन है, तो कुछ बहुत सारी पात्र है, जैसे कि मंदाकिनी है, ठीक है, मंदाकिनी है, कोमा है, ध्रुव स्वामिनी, ये नारी पात्र है ध्रुव स्वामिनी नाटक के, ठीक है। ध्रुव स्वामिनी नाटक के कुछ प्रमुख पुरुष पात्र के नाम है, ध्यान रखेंगे, चंद्रगुप्त, रामगुप्त, शिखर स्वामी काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है, ठीक है। आधुनिक हिंदी में एकांकी नाटकों का भीष्म पितामह किसे कहा जाता है? एकांकी नाटकों का तो डॉक्टर राम कुमार वर्मा जी को कहा जाता है, याद रखेंगे। मुंशी प्रेमचंद्र की कहानी की विषय वस्तु के बारे में कभी कई बार प्रश्न आ चुका है, इसको भी तैयार कर सकते हैं आप लोग। अज्ञेय जी, ठीक है, ही, ठीक है, सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल्य अज्ञेय इनका पूरा नाम है, तो इनसे भी जुड़ा एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है। फणीश्वर नाथ रेणु दूसरे क्वेश्चन मैंने बता दिया कि एक दो प्रश्न आएंगे ही आएंगे, इनका पूरा का पूरा जीवन परिचय तैयार कर लीजिएगा। फणीश्वर नाथ रेणु जी का काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन आ रहे हैं इस बार लगातार आपकी परीक्षा में। जीवनी और आत्मकथा लगातार प्रश्न आ रहा है कि जीवनी किसे कहते हैं, आत्मकथा किसे कहते हैं, जीवनी आत्मकथा में डिफरेंस बताइए। बहुत ही हाई हाई लेवल का क्वेश्चन है। पिछले साल के जो क्वेश्चन पेपर था उसमें ये सारे क्वेश्चन पूछे गए थे, जो कि मैं आपको आज बता रहा हूँ, ठीक है। हिंदी साहित्य की प्रथम आत्मकथा का क्या नाम है, और जो कि सोलह सौ इकतालीस में लिखी गई बनारी बनारसी दास चतुर्वेदी की आत्मकथा अर्धकथानक को प्रथम आत्मकथा के नाम पे जाना जाता है। बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है। झांसी की रानी विधा किसकी रचना है, ठीक है, ठीक है, विधा की किस विधा की रचना है, तो उपन्यास विधा की रचना है। झांसी की रानी उपन्यास का प्रकाशन कब हुआ, उन्नीस सौ छियालीस में हुआ, ठीक है। तो इसी तरह झांसी रानी से भी जुड़े झांसी की रानी जो उपन्यास है, ठीक है, इससे भी जुड़े क्वेश्चन आपकी परीक्षा में आएंगे ही आएंगे, ठीक है। बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है। एकांकी की परिभाषा बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई बार आ चुकी है। रिपोर्ताज जो कि ये भी एक नई विधा है, कई बार इससे भी जुड़े क्वेश्चन परीक्षा में पूछे गए। साक्षात्कार कभी आता कभी नहीं आता, तो पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। डायरी भी उसी टाइप का कभी आता कभी नहीं आता, पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। यात्रा वृत्तांत भी कभी आता है कभी नहीं आता, पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। जो क्वेश्चन कन्फर्म है कि वो हमेशा रिपीटेड है उनको मैं बता रहा हूँ, जो कभी कदार आते हैं, जो आ भी सकते हैं नहीं भी आ सकते, उनके भी बारे में हम आपको बता रहे हैं। निबंध जो कि हाई लेवल क्वेश्चन आएगा ही आएगा, तैयार जरूर कर लीजिएगा। निबंध की परिभाषा, निबंध के अंग, निबंध के जनकदाता, ठीक है, यानी कि फादर ऑफ निबंध यानी एस्से, ठीक है, यहाँ पर प्रस्तुत है, उनका नाम भी लिखा। रोम के प्रसिद्ध लेखक सिसरो और सेनेका को हिंदी का जन्मदाता माना जाता है, ठीक है। एकांकी का उद्भव और विकास के बारे में पढ़ लीजिए, कई बार परीक्षा में आ चुका है, ठीक है। नई कहानी के उद्देश्य कभी कदार आता है, लेकिन कहानी वाला पोर्शन यानी कि नई कहानी और कहानी, इनमें से क्वेश्चन पक्का आएगा, हंड्रेड परसेंट श्योर ही है, ठीक है, ये आप जानते भी हैं। उपन्यास बहुत ही हार्ड लेवल का क्वेश्चन, ये भी तैयार करके जाइएगा, ठीक है। हिंदी साहित्य के उपन्यास के सम्राट जो है वो मुंशी प्रेमचंद्र जी हैं, आप सभी जानते हैं। नाटक की परिभाषा तैयार कर लेंगे, ये भी कभी कदार मतलब कि हमेशा आता ही आता है, कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं, लेकिन इस बार की क्या गारंटी आए या ना आए, लेकिन आप तैयार कर लेंगे तो बेटर ही रहेगा। हिंदी आलोचना ये भी कॉमन क्वेश्चन है, परीक्षा में लगातार पूछा जाता है, ठीक है। कहानी की स्टार्टिंग कैसे हुई, उद्भव के बारे में बताइए, हंड्रेड परसेंट आएगा ही आएगा, तो तय ही है, मैं ऊपर भी बता चुका हूँ, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कहानी क्या है और कहानी की परिभाषा और कहानी का उद्भव विकास, ये लगभग लगभग सिमिलर ही क्वेश्चन है। इसी तरह के प्रश्न आपकी परीक्षा में गारंटी के साथ आएंगे ही आएंगे। हमारे पास ज़्यादा समय नहीं, कुछ हमारे रिलेशन में एक लोग हैं, उन बहुत उनकी सीरियस तबीयत हो गई थी तो हमारे पास ज़्यादा समय ना रहने के कारण हम वीडियो ज़्यादा लोग नहीं बना सकते, आपको ज़्यादा तरीके से एक्सप्लेन नहीं कर सकते। बस हम हम आपको पीडीएफ बना के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेलेक्ट करा दिए। अगर आप इन प्रश्नों का उत्तर तैयार करके जाएंगे तो आपके एग्जाम में आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी हर सब्जेक्ट की तरह। तो बाकी कोई क्वेश्चन तो ज़रूर पूछे, इस पीडीएफ को हम टेली व्हाट्सअप दोनों पे प्रोवाइड करा देंगे। जय हिंद।